अस्सलाम अच्छा भई आज का टॉपिक है aestivation, बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक। बेटा aestivation का मतलब ये है कि अरेंजमेंट पेटल्स या सेपल, सेपल और पेटल की जो अरेंजमेंट है with respect to one and other in bud, एक बड के ऊपर एक दूसरे के लिहाज से जो अरेंजमेंट है सेपल्स और पेटल्स की, इसको कहते हैं they are called aestivation. जिसकी पहली टाइप है वेलवेट। इसकी अरेंजमेंट देखते हैं किस तरह की अरेंजमेंट है। वेलवेट पहली टाइप है, ये देख सकते हैं, ये आप इसको सेपल कह लें या पेटल कह लें। ये जो सेपल्स हैं ये इसके जो किनारे हैं ये मेरली टच हैं, तो ऐसी जो अरेंजमेंट नज़र आती है they are called velvate. मतलब कि सेपल्स या petals merely touch each other at their edge, किनारों से जब ये टच फॉर्म में आपको नज़र आती है, इस तरह की अरेंजमेंट नज़र, नज़र जो आती है they are called velvate. कहाँ पे नज़र आती है? कैलोट्रॉपिस। कैलोट्रॉपिस जो प्लांट है इनके अंदर जो आपको अरेंजमेंट है they are called velvet. Velvate का मतलब ये जो किनारे हैं ये मेरली टच होते हैं। इसी तरह जो दूसरी इसकी arrangement they are called imbricate. Imbricate क्या होता है? जो मार्जिन्स है ना, मार्जिन सेपल और पेटल्स के, ये एक दूसरे के साथ ओवरलैप करते हैं, मगर but not in any particular direction. इसकी कोई डायरेक्शन नहीं होती, मतलब कि एक ओवरलैप होगा नीचे से, आगे से बोला वो ऊपर से ओवरलैप हो जाए, मतलब कि वो अगर देखा जाए उसकी पोजीशन क्लास से एक नीचे है दूसरा ऊपर, नीचे दूसरे, ऐसा नहीं है। मे भी एक नीचे दूसरा जो साइड है वो भी नीचे, जैसे ये देख सकते हैं एक जो सेपल की साइड से नीचे है, दूसरी भी नीचे मैंने बना दी, इसने दूसरे की ऊपर ओवरलैप करी, एक साइड इसकी नीचे है, इसने एक ऊपर है एक नीचे है, मतलब इसकी कोई डायरेक्शन नहीं है। मे बी दोनों नीचे हो या मे बी दोनों ऊपर हो, तो कोई पर्टिकुलर डायरेक्शन नहीं होती। जैसे कैशिया, जो कैशिया है इसका अगर देखा जाए जो पेटल्स और सेपल की अरेंजमेंट वो इस तरह की है, तो इसके अंदर बेटा हम क्या कहेंगे, they are called imbricate aestivation है। एक होती है ओपन। ओपन में क्या होता है कि जो किनारे हैं वो टच नहीं होते सेपल के पेटल्स के, मतलब सेपल्स और petals do not meet at their ends, इसके जो किनारे हैं वो आपस में टच नहीं है। ऐसी जो arrangement they are called open aestivation है। एक होती है वैक्सिलरी। अच्छा, वैक्सिलरी में देखा जाए जो पेटल्स या सेपल्स हैं तीन तरह के आपको नजर आते हैं। एक होता है जो बड़ा होता है, they are called standard, उसको हम स्टैंडर्ड का नाम देते हैं। जो साइडों पर होते हैं लेटरल साइड पर, उसको कहते हैं विंग्स। और जो आखिर में नीचे होता है जो कि बर्ड्स की जो कि कील की तरह होता है, उसी तरह उसका नाम रख दिया कील। जो बर्ड्स के नीचे होते हैं ना पोटा टाइप, जो पोटे के टाइप जो नीचे होते हैं उसकी चेस्ट, चेस्ट की जो बोन है काफ़ी लंबी होती है, उसको कहते हैं कील। उसी तरह से इसका नाम क्या रख दिया, they are called कील है। ठीक हो गया बेटा। अब जो लार्जेस्ट पेटल्स हैं उसको स्टैंडर्ड जो सर थे ओवरलैप करते हैं टू लेटरल पेटल्स। ये देख सकते हैं स्टैंडर्ड वाला ओवरलैप कर रहा है दो लेटरल जो से विंग्स, जिसको मैंने नाम दे दिया लेटरल पेटल्स को ओवरलैप कर रहा है। Which further overlap, जो कि आगे विंग्स जो से वो आगे भी ओवरलैप कर रहा है, overlap the two smallest anterior petal, जिसका नाम क्या है बड़ा कील। ऐसी अरेंजमेंट आपको नजर आती है बीन्स या पी के अंदर नजर आती है। आखिरी जो से वो है twisted aestivation. ट्विस्टेड में क्या होता है, जैसे पीछे एम imbricate में था सेम इसी तरह इसकी ओवरलैपिंग होती है, मगर ये डायरेक्शन के लिहाज से होती है, प्रॉपर होती है, एक ऊपर एक नीचे, एक ऊपर एक नीचे, एक ऊपर एक नीचे, एक साइड ऊपर एक नीचे, प्रॉपर होती है, वो ट्विस्टेड है। मतलब one margin of the appendages overlap the margin of the next appendages. जैसे कॉटन, जितने भी कॉटन के प्लांट्स हैं उनके अंदर जो आपको अरेंजमेंट नज़र आती है वो ट्विस्टेड होती है, twisted aestivation आपको नज़र आती है। तो aestivation का मतलब क्या था? पेटल्स और सेपल्स की अरेंजमेंट, कि जितने भी पेटल्स की जो अरेंजमेंट है उसको हम कहते हैं दे आर कॉल्ड aestivation है। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।